नमस्कार दोस्तों, फर्दर एनालाइज करने से पहले कि कल मार्केट मंडे को कैसे कामकाज कर सकती है, मैं आपका ध्यान एयरटेल की तरफ लेके जाना चाहता हूं। उनकी वेबसाइट पे प्राइवेसी पॉलिसी का कॉलम जो है वो अपडेट हुआ है। अब उन्होंने फर्दर इस पॉलिसी में चेंज करते हुए लिखा है कि अब जो वो इंफॉर्मेशन आपकी स्टोर करेंगे वो खाली आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन तक लिमिट नहीं रह जाएगी। इसके अलावा फर्दर जो है आपकी कुछ सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जैसे कि genetic data, biometric data, racial ethnic origin, political opinion, religious philosophical belief, trade union membership, data concerning health, data concerning natural personal sex life, sexual orientation, password, financial information तक, जिसमें आपके बैंक अकाउंट की detail, credit card, debit card, कुछ भी पेमेंट इंस्ट्रूमेंट और भी पता नहीं दुनिया भर की इन्होंने लिस्ट अपडेट की है। तो क्या एयरटेल कंपनी आने वाले टाइम में आपके लिए सेफ है? ये अब आप सोचना आपका काम है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने काफी समय पहले ये सारी इंफॉर्मेशन जो है आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि ये जो भी इंफॉर्मेशन एक आदमी के साथ जुड़ी हुई है ये उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है और ये उसकी राइट टू प्राइवेसी में आता है। तो क्या एयरटेल ने राइट टू प्राइवेसी का इंफ्रिंजमेंट किया है? ये आप देखना आपका काम है। दूसरा, और एयरटेल ने ऐसा स्टेप क्यों उठाया है? क्या गवर्नमेंट से कुछ ऐसा इंस्ट्रक्शन आई है, कुछ अप्रूवल्स आए हैं कि उन्होंने जो है अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट किया है? That is a subject matter of concern. Now I would like to draw your attention towards the data from on Friday. अब एग्जैक्टली हम देखते हैं कि क्या हुआ था, लेकिन उससे पहले आप स्क्रीन पे देखिए, मार्केट ओपन होने से पहले आठ बज के चार मिनट पे मैंने जो मेंबर्स एक्सक्लूसिव चैनल है, ये वो लोग हैं जो जिन्होंने अकाउंट अपस्टॉक फाइव पैसा या एंजल ब्रोकिंग में ओपन किया है, मेरे अकाउंट मेरे लिंक के थ्रू आप भी ओपन कर सकते हैं, इस चैनल के मेंबर बन सकते हैं। करना क्या है, सिंपल सा है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करिए, अपना डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कीजिए, उसमें आप ट्रेडिंग करेंगे जैसे आप अपने बाकी अकाउंट में करते हैं। तो मैं आपको जो है खुद ही इस चैनल में आप इंक्लूड कर लूंगा। अब आप देखिए कि क्या किया था। ओपन होने से पहले मैंने कहा था कि मार्केट फ्लैट से गैप अप ओपन हो सकती है और ये रिवर्सल का डे भी हो सकता है, क्योंकि बिग प्लेयर्स की पोजीशन फंसी हुई थी। तो ये भी लिखा था कि अगर कोई लॉन्ग है तो स्टॉप लॉस के साथ, लेवल्स के साथ साथ उसको जो है होल्ड करिए। और एग्जैक्टली क्या हुआ, मार्केट गैप अप ओपन हुई, तकरीबन आधे घंटे में ही 100 पॉइंट ऊपर गई, वहां से सेलिंग आई, नीचे आई, फिर ऊपर गई, दिन भर मार्केट डिस्को डांस करती रही। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट जो मुझे नजर में आई वो मैंने दस बज के पैंतीस मिनट पे अपडेट की कि बैंक निफ्टी आज स्ट्रांग लग रही है एज कंपेयर टू निफ्टी, और आपने देखा बैंक निफ्टी ने 23,700 तक का अपना लेवल पूरा किया इंट्राडे के दौरान। तो ये लेवल्स हैं, ये आप लेवल्स पे अगर नज़र रखेंगे, डाटा पे आप नज़र रखेंगे तो आपको कभी भी मार्केट में नुकसान नहीं हो सकता। वही बड़े प्लेयर्स ने क्या किया, उन्होंने फिर से जो है कैश में सेलिंग की है 480 करोड़ की और डीआईआई ने चार सौ उनतीस करोड़ की सेलिंग की है। तकरीबन 900 करोड़ की पूरी की पूरी बाइंग किसने ली है, खपाई है, ये हमारे रिटेलर्स ने की है। आपने देखा था थर्सडे को भी जो जितनी बाइंग थी वो रिटेलर्स के पास ही थी। अभी हम चलते हैं सीधा नेट डाटा के ऊपर। डाटा पे क्या एक्टिविटी रही एक बार आप स्क्रीन पे देखिए। क्लाइंट्स कहीं ना कहीं बुलिश व्यू लेके, बुलिश और बीरिश दोनों कंबाइंड व्यू लेके चले हैं। मिक्स व्यू मैं इसको बोलूंगा। स्टॉक फ्यूचर और इंडेक्स फ्यूचर जहां आपको हरे रंग में नजर आ रहे हैं, वहीं पुट्स भी खरीदी हैं तकरीबन चौदह हजार नौ सौ सतासठ कंट्रैक्ट। ये वो भी हो सकती हैं कि जो इन्होंने परसों की राइड की हुई थी शायद इसमें से कुछ इन्होंने कवर की हैं और इंडेक्स कॉल भी बेची हैं। और एफ आई आई हल्की सी बुलिश पोजीशन है, हल्की सी, कोई बड़ा नंबर में चेंज नहीं है। स्टॉक फ्यूचर इन्होंने खरीदे हैं, इंडेक्स फ्यूचर खरीदे हैं और इंडेक्स कॉल भी हल्की सी खरीदी है, उसमें नंबर बढ़ाया है और पुट्स भी खरीदी है। नंबर पुट्स का ज्यादा है एज कंपेयर टू कॉल। तो यहां पे अगर आप देखोगे एफ आई आई जो हैं उनका भी मिक्स व्यू है। प्रास, अब इन्होंने क्या किया, स्टॉक फ्यूचर बेचे हैं, इंडेक्स फ्यूचर बेचे हैं और साथ में इंडेक्स कॉल खरीदी है और पुट भी बेची हैं। ये क्लियर जो है बुलिश व्यू लेके गए हैं अगर आप देखेंगे, क्योंकि इंडेक्स फ्यूचर ये बेचते हुए नजर आए हैं जो इनके पास लॉन्ग, सॉरी ये भी मिक्स व्यू लेके चले हैं क्योंकि इनके पास जो लॉन्ग थे वो इन्होंने निकाले हैं। निकालने का मतलब यह है कि अब इनको लग रहा है कि शायद यहां से मार्केट नीचे जा सकती है कल के लिए। और डीआईआई ने फर्दर स्टॉक फ्यूचर बेचे हैं। अब चलते हैं दोस्तों सीधा नेट डाटा के ऊपर, देखते हैं नेट डाटा क्या कहता है। क्लाइंट्स की पोजीशन देखिए। क्लाइंट्स जैसे मैंने आपको बोला कि मैक्सिमम क्लाइंट्स की जो है मेंटालिटी लॉन्ग तरफ की है, मिक्स व्यू पकड़ते हुए उनका। अब इन्होंने इनके पास क्या है, शॉर्ट साइड में बारह हजार सैंतीस कंट्रैक्ट है, इन्होंने अपना क्या है पोजीशन कवर की है। डीआईआई नंबर में कोई खास चेंज नहीं है, एफआईआई नंबर में खास चेंज नहीं है, जो मेरे लिए सरप्राइजिंग है। इसीलिए मुझे लग रहा है कि मार्केट अभी जो है पॉजिटिव बायस के साथ ट्रेड करनी चाहिए। और प्राइस जो है नंबर कम करते हुए नजर आए हैं। अब इनके पास छब्बीस सौ दो कंट्रैक्ट हैं। वहीं अगर आप कॉल्स में देखेंगे, कॉल्स में क्या है, रिटेलर ने अपनी पोजीशन बुक की है, सोलह हजार दो सौ छियानवे कंट्रैक्ट है अब इनके पास। वहीं डीआईआई नंबर में कोई चेंज नहीं है, एफआईआई क्योंकि नंबर बढ़ाया है इन्होंने थोड़ा सा, अब इनके पास eighty one thousand four seventy four contract है और प्रॉस के पास राइटिंग किए हुए ninety eight thousand thirty seven contract हैं। वहीं पुट साइड में देखिए, जैसे मैंने कहा कि इन्होंने जो इनकी राइटिंग थी इसको थोड़ी सी कवरिंग दी है रिटेलर्स ने, लेकिन रिटेलर्स के पास अभी भी अच्छे खासे कंट्रैक्ट हैं, one lakh forty four thousand nine fifty contract हैं। डीआईआई नंबर में चेंज नहीं है। F I I one lakh thirty eight thousand three hundred eighty contract अब इनके पास और प्रॉस के पास thirty two thousand eight hundred twenty one contract है। और वहीं अगर आप देखेंगे स्टॉक फ्यूचर में क्या है, स्टॉक फ्यूचर में आप नज़र मारिए, क्लाइंट्स फर्दर अपना नंबर बढ़ाते हुए नजर आए हैं। अब इनके पास four lakh sixty seven thousand seven hundred ninety nine contract हैं। डी I I के पास सात लाख से ऊपर कंट्रैक्ट पहुंच गए हैं। एफ I I एक लाख अड़तालीस हजार कंट्रैक्ट हैं और प्रास ने नंबर कम किया, अब इनके पास eighty seven thousand seven hundred sixty two contract हैं। अब चलते हैं सीधा दोस्तों ऑप्शन चेन के ऊपर, देखते हैं कि मार्केट कल कैसे ऑप्शन चेन के हिसाब से काम कर सकती है। क्लियरली आप देखोगे 11,700 पे एक रेजिस्टेंस सपोर्ट बन चुका है। यहाँ सत्रह लाख पचास हजार के लगभग ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें आठ लाख तेरह हजार फ्राइडे को ही ऐड हुआ है। और उसके बाद सेकंड सपोर्ट है 11,600, जहां तेरह लाख चौंसठ हजार का ओपन इंटरेस्ट है। और क्लियर जो है एडिशन है पुट साइड में, ये रिटेलर्स का है। वहीं अगर आप देखोगे ग्यारह आठ सौ पे अच्छा रेजिस्टेंस है, अठारह लाख तरतालीस हजार तीन सौ पचास, eighteen lakh forty three thousand three hundred fifty का ओपन इंटरेस्ट है। यहाँ भी फर्दर एडिशन हुआ है छह लाख बासठ हजार छह सौ पच्चीस का, और ये हुआ है, हाँ, तो ये अभी आपको जो है इमीडिएट ग्यारह आठ सौ रेजिस्टेंस होगा। लेकिन ये एडिशन जो है ये हमारे बिग प्लेयर्स का काम है। एफ I I ने कहीं ना कहीं ये एडिशन किया है, जो उन्होंने थोड़ी सी कॉल्स खरीदी हैं, तो मैं शायद ये समझ के चल सकता हूँ कि शायद उन्होंने ही ये लिए हैं, क्योंकि अभी भी उनके पास फ्यूचर जो है लॉन्ग में है। तो 11,000 अभी सपोर्ट है, 11,800 रेजिस्टेंस है राइटिंग को देखते हुए। और सेकंड जो लेवल है वो तेईस लाख छियानवे हज़ार पच्चीस, ग्यारह हज़ार नौ सौ पे है। तो सेकंड जो रेजिस्टेंस का लेवल है वो ग्यारह नौ सौ का है। अब क्या हो सकता है, ग्यारह आठ सौ के ऊपर अगर मार्केट कल ओपन होती है, क्योंकि सात सौ पचास सात सौ साठ के लगभग अगर दी क्लोजिंग थी, अगर ग्यारह आठ सौ के ऊपर गैप अप ओपन होती है, 820 के ऊपर सस्टेन करती है, तो 850 880 तक जा सकती है। वहीं अगर गैप डाउन ओपन होती है, एक बार के लिए अगर 30-40 पॉइंट भी गैप डाउन ओपन हुई, तो ये उसके बाद 20-30 पॉइंट नीचे नीचे जाके फिर ये ऊपर वाली तरफ आनी चाहिए, बिग प्लेयर्स की पोजीशन को देखते हुए, जो मुझे समझ में आ रहा है। इसीलिए मैं बाय ऑन डिप्स, अगर नीचे खुलती है तो बाय ऑन डिप्स और सेल ऑन राइज 850 900 की तरफ अगर जाती है, मैं वहां से एक बार बेच के चलूंगा, तो मुझे लगता है कि हमें उसमें मुनाफा देखने को मिल सकता है। वहीं बैंक निफ्टी में देखिए, बैंक निफ्टी में क्या हलचल हुई है। बैंक निफ्टी तेज थी एज कंपेयर टू निफ्टी, क्योंकि बिग प्लेयर्स की पोजीशन बैंक निफ्टी में ज़्यादा अच्छी खासी बुलिश थी। तेईस हज़ार सात सौ के लगभग कोई खास मीनिंगफुल रेजिस्टेंस नहीं है अभी, चौबीस हज़ार पे भी कुछ खास नहीं है। वहीं तेईस हज़ार पाँच सौ जो है एक सपोर्ट का काम कर सकता है, क्योंकि यहाँ पाँच लाख चार हज़ार दो सौ पचास शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें से दो लाख तेईस हज़ार शेयर्स जो है खाली फ्राइडे को जुड़े हैं। लेकिन अगर आप चौबीस हज़ार पे देखोगे, इवन तेईस हज़ार आठ सौ पे देखोगे, तेईस हज़ार नौ सौ पे देखोगे, चौबीस हज़ार पे देखोगे, हर लेवल पे राइटिंग अच्छी है। चौबीस हज़ार अपने आप में क्या है, रेजिस्टेंस का लेवल है। चौबीस हज़ार पे सात लाख, यस, चौबीस हज़ार पे सात लाख इक्कीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है, दो लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ पच्चीस शेयर जो हैं ये जो फ्राइडे को ही जुड़े हैं। तो 23,500 से 24,000 की रेंज जो है अभी मुझे नज़र में आ रही है। गैप अप होती है 24,000 के लगभग, तो एक बार के लिए अगर मैं वहां से पुट खरीद के चलूंगा तो मुझे नीचे आते हुए मार्केट मिल सकती है, क्योंकि 24,000 पे क्लियर रेजिस्टेंस है। वही अगर गैप डाउन होती है तकरीबन 201 पॉइंट 23,500 के लगभग, तो मैं वहां से अगर कॉल लेके चलूंगा तो मुझे कॉल में मुनाफा देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों अगेन मैं रिपीट करता हूं कि लाइव मार्केट में देखूंगा कि डाटा कैसे फॉर्म हो रहा है और अकॉर्डिंगली जो जैसे डाटा फॉर्म हो रहा है मैं वैसे अपनी पोजीशन लेके चलूंगा ताकि मैं अपने बेनिफिट को मैक्सिमाइज कर सकूं। वही मेरे दोस्त जो फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि मेरा आपका साथ जो है बना रहे। वहीं अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हैं, जो आप फ्री में जुड़ सकते हैं, मार्केट्स विद एसबी, बाकी भी सोशल मीडिया कंटेक्ट मेरे नीचे हैं, आप किसी भी कंटेक्ट को ज्वाइन करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसी के साथ वीडियो में यहीं खत्म करने की आप लोगों से इजाजत चाहता हूं। उम्मीद करता हूं कि कल आपको अच्छा प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग सेशन मिले। नमस्कार, जय हिंद।